नमस्कार, मैं निशांत शर्मा, भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास विषय के पाठ निर्धनता के भाग एक में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। इस पाठ में सबसे पहले हम निर्धनता की अवधारणा से अवगत होंगे और उसके बाद निर्धनता के कारणों एवं उसके उपायों का वर्णन करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि निर्धनता क्या है अथवा गरीबी से हमारा क्या तात्पर्य है। यदि बात करें निर्धनता की तो यह जीवन की वह स्थिति है जहाँ एक व्यक्ति अपनी न्यूनतम आवश्यकताओं को भी पूरा करने में असमर्थ है। अर्थात यदि कोई व्यक्ति जीवन की मूलभूत आवश्यकताएँ जैसे रोटी, कपड़ा एवं मकान, शिक्षा, स्वास्थ्य इत्यादि को भी पूरा नहीं कर सकता तो उसे निरपेक्ष रूप से निर्धन कहा जा सकता है। निर्धनता की दो प्रमुख अवधारणाएँ सापेक्ष निर्धनता एवं निरपेक्ष निर्धनता है। यदि बात करें सापेक्ष निर्धनता की तो सापेक्ष निर्धनता से हमारा अभिप्राय ऐसी निर्धनता से है जो तुलनात्मक तौर पर स्थापित की जाती है। उदाहरण के लिए यदि आप दो वर्गों, क्षेत्रों या देशों की तुलना करें और आप पाएं कि एक वर्ग, क्षेत्र या देश दूसरे से अधिक संपन्न अथवा धनी है, इसका तात्पर्य यह है कि अन्य वर्ग, क्षेत्र या देश पहले वर्ग, क्षेत्र या देश की तुलना में कम समृद्ध अथवा कम धनी है। इन दो वर्गों, क्षेत्रों या देशों में अधिक समृद्ध वर्ग, क्षेत्र या देश को आप गैर निर्धन की, की कैटेगरी में रख सकते हैं, किंतु वह वर्ग, क्षेत्र या देश जो पहले की तुलना में कम समृद्ध अथवा संपन्न है उसको सापेक्ष तौर पर आप निर्धन कह सकते हैं। तो सापेक्ष निर्धनता का अर्थ यह नहीं है कि व्यक्ति, वर्ग, क्षेत्र अथवा देश आवश्यक रूप से निर्धन है, किंतु जब उस वर्ग, व्यक्ति, क्षेत्र अथवा देश की तुलना दूसरे व्यक्ति, वर्ग, क्षेत्र या देश से की जाती है तो कम संपन्न होने की वजह से आप उसे सापेक्ष तौर पर निर्धन कह सकते हैं। यदि बात करें निरपेक्ष निर्धनता की, तो यह निर्धनता की ऐसी स्थिति है जहां पर व्यक्ति वास्तविक तौर पर निर्धन है एवं जीवन की न्यूनतम आवश्यकताओं को पूरा करने में असमर्थ है। तो जब कोई व्यक्ति अपने जीवन की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए न्यूनतम आय भी अर्जित नहीं कर सकता एवं आधारभूत सुविधाएं जुटाने में असमर्थ होता है तो उसे निरपेक्ष तौर पर निर्धन कहा जाता है। भारत में निरपेक्ष निर्धनता का माप निर्धनता रेखा की अवधारणा के द्वारा स्थापित किया जाता है। निरपेक्ष निर्धनता की अवधारणा को ज्ञात करने के लिए आप निर्धनता रेखा का प्रयोग कर सकते हैं। निर्धनता रेखा वह अवधारणा है जिसके आधार पर आप निरपेक्ष रूप से कौन व्यक्ति निर्धन है एवं कौन व्यक्ति गैर निर्धन है का निर्धारण कर सकते हैं। यदि बात करें कि निर्धनता रेखा क्या है, तो यह एक ऐसी रेखा है जिसके नीचे यदि कोई व्यक्ति आता है तो उसे निर्धन कहा जाता है एवं यदि इसके ऊपर कोई व्यक्ति आता है तो उसे गैर निर्धन कहा जाता है। भारत में जो व्यक्ति 2011 और 12 की कीमतों के आधार पर ग्रामीण क्षेत्रों में उपभोग पर 816 रुपये और शहरी क्षेत्रों में कम से कम 1000 रुपये खर्च करते हैं, उन्हें गरीबी रेखा से ऊपर के लोग माना जाता है एवं निरपेक्ष तौर पर वह निर्धन नहीं है। किंतु वह व्यक्ति जो उपभोग पर एक महीने में ग्रामीण क्षेत्रों में 816 रुपये एवं शहरी क्षेत्रों में 1000 रुपये भी खर्च नहीं कर पाते हैं, उन्हें निरपेक्ष तौर पर निर्धन कहा जाता है। निर्धनता के माप की एक और विधि हो सकती है जिसे हम न्यूनतम कैलोरी उपभोग विधि कहते हैं। इस विधि के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में यदि एक व्यक्ति एक दिन में 2400 तथा शहरी क्षेत्रों में 2100 कैलोरी का न्यूनतम उपभोग नहीं कर पाता तो हम उसे निर्धन कहते हैं। परंतु यदि ग्रामीण क्षेत्र में व्यक्ति 2400 एवं शहरी क्षेत्र में कम से कम 2100 कैलोरीज का उपभोग कर पाता है तो उसे गैर निर्धन की कैटेगरी में रखा जाता है। अब बात करते हैं निर्धनों के वर्गीकरण की। निर्धनों अथवा गरीबों को आप तीन भागों में वर्गीकृत कर सकते हैं, जिसमें पहले हैं आपके चिरकालिक निर्धन, उसके बाद है आपके अल्पकालिक अथवा क्षणिक निर्धन तथा तीसरे हैं आपके गैर निर्धन। इन तीन अवधारणाओं को हम स्क्रीन पर दर्शाए गए चित्रों की सहायता से समझने की कोशिश करते हैं। पहले बात करते हैं चिरकालिक निर्धनों की, जिसके अंदर निर्धनों के दो वर्ग शामिल हैं। पहले वह व्यक्ति जो सदैव निर्धन है तथा दूसरे वह व्यक्ति जो सामान्यतः निर्धन है, अर्थात वह व्यक्ति जो सदैव गरीबी रेखा के नीचे हैं, उन्हें हम सदैव निर्धन के वर्ग में वर्गीकृत करते हैं एवं ऐसे व्यक्ति जो सामान्यतः गरीबी रेखा के नीचे हैं किंतु यदा कदा गरीबी रेखा के ऊपर भी चले जाते हैं, किंतु सामान्यतः या अधिकतर क्योंकि ये गरीबी रेखा के नीचे हैं, इन्हें चिरकालिक निर्धन कहा जाता है। चिरकालिक निर्धनों के बाद बात करते हैं अल्पकालिक निर्धनों की, जिसके अंदर चक्रीय निर्धन एवं अनियमित निर्धन वर्गों को शामिल किया जाता है। आप स्लाइड पर दिखाए गए चित्र में देख सकते हैं कि चक्रीय निर्धन वह लोग हैं जो कभी गरीबी रेखा के ऊपर तथा कभी गरीबी रेखा के नीचे होते हैं।
मुख्यतः चक्रीय निर्धनों के अंदर अनियमित निर्धन या ऐसे निर्धन शामिल हैं जो मौसमी कामकाजों में संलिप्त हैं। तो यदि मौसम परिवर्तित होने से कार्य मिलता है तथा मौसम बदल जाने से कार्य खत्म हो जाता है तो ऐसे व्यक्ति चक्रीय निर्धन की कैटेगरी में आते हैं। उसके बाद बात करते हैं अनियमित निर्धनों की। यह ऐसे निर्धन है जो सामान्य तौर पर गरीबी रेखा के ऊपर होते हैं, किंतु यदा कदा यह भी गरीबी रेखा के नीचे खिसक जाते हैं। एक धनी व्यक्ति या एक ऐसा व्यक्ति जो सामान्यतः निर्धनता रेखा के ऊपर है, यदि उसके माल में आग लग जाए और आकस्मिक कोई बहुत बड़ी हानि हो जाए तो हो सकता है कि वह कुछ क्षणों के लिए गरीबी रेखा के नीचे आ जाए, किंतु सामान्यतः यह लोग अनियमित निर्धन हैं, अर्थात सामान्यतः यह गरीबी रेखा के नीचे नहीं होते हैं। इसके बाद बात करते हैं तीसरे वर्ग अर्थात गैर निर्धनों की। यह वह वर्ग है जो सामान्यतः गरीबी रेखा के ऊपर ही रहता है। यदि आप चित्र में देखेंगे तो यह लोग गरीबी रेखा के ऊपर ही रहेंगे और क्योंकि यह सदैव गरीबी रेखा के ऊपर है, इसीलिए इन्हें गैर निर्धन वर्ग में वर्गीकृत किया जाता है। बात करते हैं भारत में निर्धनता की प्रवृत्ति की, जिसको हम इस तालिका एवं आगे आने वाली स्लाइड्स में कुछ वक्रों की सहायता से समझने की कोशिश करेंगे। आप दर्शाई गई स्लाइड पर देख सकते हैं कि किस तरह भारत में निर्धनों की संख्या एवं प्रतिशत अलग-अलग वर्षों में बढ़ अथवा घट रहा है। यदि बात करें वर्ष 1960-61 की, उस समय भारत में गरीबों की कुल संख्या 17 करोड़ एवं कुल जनसंख्या में गरीबों का प्रतिशत 34% था। यदि बात करें 1964 एवं 65 के वर्ष की, तो भारत में गरीबों की कुल संख्या 22 करोड़ एवं कुल जनसंख्या में गरीबों का प्रतिशत 46% था। यदि कुछ वर्ष आगे आ जाएं एवं बात करें वर्ष 1999-2000 की, तो आप देख सकते हैं कि भारत में गरीबों की संख्या वर्ष 1999-2000 में 26 करोड़ एवं कुल जनसंख्या में गरीबों का प्रतिशत 26.1 रहा। यदि बात करें वर्ष 2011-12 की, तो आप पाएंगे कि भारत में गरीबों की संख्या 26.93 करोड़ रही एवं कुल जनसंख्या में इन गरीबों का प्रतिशत 21.9 रहा। तो यदि बात करें 1960-61 से 2011-12 तक के आंकड़ों की, तो आप पाएंगे कि भारत के अंदर हालांकि गरीबों की संख्या के अंदर वृद्धि हुई है, किंतु कुल जनसंख्या में गरीबों का प्रतिशत 34 से घटकर केवल 21.9 ही रह गया है। यही आंकड़े यदि हम वक्रों के द्वारा प्रदर्शित करें तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से गरीबी का वक्र ऊपर से नीचे की तरफ जा रहा है, अर्थात इसकी प्रवृत्ति ऊपर से नीचे गिरती हुई है। यह वक्र यही दर्शाता है कि किस प्रकार सन 1921 से 2011 तक आते आते भारत में गरीबों की संख्या एवं उनका प्रतिशत कम हुआ है। यदि बात करें इसी प्रतिशत की ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्रों में, तब भी आप पाएंगे कि भारत के अंदर शहरी गरीबों एवं ग्रामीण गरीबों की संख्या के अंदर कमी आई है। हालांकि शहरी गरीबों की संख्या ग्रामीण गरीबों की संख्या के अंदर अधिक सुधरी है, अर्थात ग्रामीण क्षेत्रों में अभी भी आप शहरी क्षेत्रों की तुलना में अधिक गरीब लोग पाएंगे। अब बात करते हैं उन कारणों के बारे में जिनकी वजह से कोई देश, कोई व्यक्ति, कोई वर्ग अथवा क्षेत्र निर्धन होता है, जिसमें पहला कारण है राष्ट्रीय उत्पाद अथवा आय का निम्न स्तर। राष्ट्रीय उत्पाद अथवा आय देश की समुचित आय है और यदि यह आय कम होती है तो प्रति व्यक्ति आय भी कम हो जाती है। जब देश का राष्ट्रीय उत्पाद कम है तो देश के लोगों में बंटने वाली आय का स्तर भी कम हो जाता है। यदि आय का स्तर कम है तो सामान्यतः लोग निर्धनता की ओर खिसक जाते हैं। दूसरा कारण है देश में विकास की निम्न दर। यदि विकास की दर को देखा जाए तो लगभग लगभग विकास की दर पाँच से छः प्रतिशत रही है और आज के दिनों में भी, आज के वर्षों में भी यदि आप देखेंगे तो विकास की दर लगभग लगभग पाँच और छः के बीच में ही झूल रही है। यदि विकास की दर को जनसंख्या की वृद्धि दर के साथ तुलनात्मक तौर पर रखा जाए तो आप पाएंगे कि जनसंख्या की विकास दर दो से तीन प्रतिशत है एवं विकास की दर पाँच से छः प्रतिशत के बीच में झूल रही है, जिसका तात्पर्य यह है कि विकास की शुद्ध वृद्धि दर केवल दो से तीन प्रतिशत ही रह जाती है। किसी भी देश के विकास के लिए, उस देश के लोगों के विकास के लिए देश की कुल विकास दर में वृद्धि होना बहुत आवश्यक है, किंतु हमारे देश की विकास दर क्योंकि अभी बहुत कम है, इसलिए आज के समय में भी बहुत सारे लोग निर्धनता रेखा के नीचे ही हैं। निर्धनता का तीसरा कारण हो सकता है जनसंख्या का भारी दबाव। यदि राष्ट्रीय आय एक निश्चित माप है और जनसंख्या लगातार बढ़ती जा रही है, इस लगातार बढ़ती जनसंख्या की वजह से राष्ट्रीय आय का जो हिस्सा प्रति व्यक्ति को प्राप्त होता है वह कम होता जाता है। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि यदि राष्ट्रीय आय या राष्ट्रीय संसाधन कुल 100 इकाइयां उपलब्ध हैं और जनसंख्या भी 100 ही उपलब्ध है, इस केस में प्रति व्यक्ति जो संसाधनों का उपभोग कर सकता है वह केवल एक इकाई है। यदि जनसंख्या बढ़कर 100 से 200 हो जाती है तो प्रति व्यक्ति संसाधन एक इकाई से कम होकर केवल आधी इकाई रह जाएगा। तो आप देख सकते हैं किस प्रकार जनसंख्या का बढ़ता हुआ दबाव विकास की दर एवं राष्ट्रीय उत्पाद से होने वाले प्रति व्यक्ति उत्पाद एवं आय को नकारात्मक रूप से प्रभावित करता है। चौथा कारण निर्धनता का जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है मुद्रास्फीति का कुचक्र। मुद्रास्फीति का तात्पर्य है देश में बढ़ने वाली महंगाई। यदि आप निर्धनता, निर्धनों की संख्या कम करने के लिए कोई कदम उठाते भी हैं, आप उनकी आय बढ़ा देते हैं, आप विकास की दर बढ़ा देते हैं, आप जनसंख्या के दबाव को भी कम कर देते हैं, किंतु यदि देश में महंगाई बढ़ती रहती है तो यह बढ़ती हुई महंगाई आय में होने वाली वृद्धि को कम कर देती है एवं वह लोग जो पहले से निर्धन हैं अथवा वह लोग जो निर्धनता रेखा के बहुत समीप हैं, बढ़ती हुई महंगाई से वह निर्धनता रेखा के नीचे खिसक सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं चिरकारी बेरोजगारी एवं अल्प रोजगार की, जो कि निर्धनता का एक बहुत प्रमुख कारण है। बेरोजगारी का तात्पर्य है एक ऐसी अवस्था या एक ऐसी स्थिति जहां पर हर वह व्यक्ति जो काम करने के योग्य है एवं काम करने का इच्छुक है, काम प्राप्त करने में असमर्थ है, क्योंकि वह व्यक्ति जो काम करने का इच्छुक भी है एवं कार्य करने में समर्थ भी है, रोजगार प्राप्त करने में असमर्थ है, उसकी आय के स्रोत कम हो जाते हैं। आय के स्रोत कम या खत्म होने से ऑब्वियसली व्यक्ति किधर चला जाएगा? निर्धनता की तरफ खिसक जाएगा। अल्प रोजगार भी एक ऐसी ही अवस्था है जहां पर व्यक्ति को रोजगार तो मिला है, किंतु जितना कार्य करने में वह सक्षम है अथवा जिस तरह का कार्य करने में वह सक्षम है उसे उस तरह का कार्य नहीं मिल पाता, जिस कारण उसे आय तो प्राप्त होती है किंतु यह आय जितनी आय वह कमा सकता था उससे कम रहती है। क्योंकि व्यक्ति अपनी क्षमता से कम आय अर्जित करता है तो निर्धनता की तरफ खिसकना एक बहुत ही जायज सी बात है। उसके बाद बात करते हैं देश में पूंजी निर्माण की कम दर की। किसी भी देश के विकास के लिए पूंजी निर्माण एक आवश्यक शर्त है। यदि देश में पूंजी का निर्माण होता है तो उत्पादन की संभावनाएं बढ़ती हैं। बढ़ती उत्पादन की संभावनाएं रोजगार की संभावनाओं को भी बढ़ाती हैं एवं बढ़ता हुआ रोजगार देश में आय के स्तर को बढ़ाने में कारगर है। अर्थात यदि देश में पूंजी की कमी है अथवा पूंजी निर्माण की दर में कमी है तो उत्पादन की दर में कमी होगी। उत्पादन की दर में होने वाली कमी रोजगार की दर को नकारात्मक रूप से प्रभावित करेगी एवं इसका सीधा प्रभाव लोगों के द्वारा अर्जित की जाने वाली आय पर पड़ेगा। जब आय कम होगी तो लोग अपने आप निर्धनता की ओर खिसकने लगेंगे। एक अन्य कारण जो लोगों को अथवा व्यक्तियों को निर्धनता की ओर लेके जाता है वह है देश में सक्षम एवं कुशल उद्यमों की कमी।
किसी भी देश के विकास के लिए ऐसे उद्यमों की आवश्यकता होती है जो ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोजगार मुहैया करा सके। किंतु एक ऐसा देश जहां पर ऐसे सक्षम एवं कुशल उद्यमों की कमी है, वहां कम उद्यम लगाए जाएंगे एवं कम रोजगार के अवसर पैदा होंगे। रोजगार के कम अवसर आय के अवसरों को संकुचित कर देंगे एवं निर्धनता की मात्रा, निर्धनों की संख्या देश के अंदर बढ़ने लगेगी। एक अन्य कारण हो सकता है पुरानी सामाजिक संस्थाएं, उदाहरण के लिए जाति प्रथा या इस तरह का पारिवारिक संगठन जहां पर एक व्यक्ति अपने क्षेत्र को छोड़कर दूसरे क्षेत्र में कार्य करने के लिए जाना पसंद नहीं करता। जाति प्रथा किस तरह से लोगों को निर्धन बनाए रखती है? जाति प्रथा की व्यवस्था कुछ खास वर्गों को उन्हीं वर्गों के कार्यक्रमों में बांधे रखती है और वह चाहकर भी उस व्यवस्था से बाहर नहीं आ पाते हैं। तो इस तरह की संस्थाएं या इस तरह की व्यवस्थाएं भी लोगों को निर्धन बना के रखने के लिए काम करती हैं। इसके अलावा देश में बुनियादी ढांचे की कमी, उदाहरण के लिए ऊर्जा, संचार एवं सड़कें, जो किसी भी देश के विकास के लिए आवश्यक है। यदि किसी देश में यह बुनियादी संरचनाएं उपलब्ध नहीं है, यदि सड़कें नहीं है, संचार नहीं है एवं ऊर्जा नहीं है, तो रोजगार के अवसर संकुचित हो जाते हैं और संकुचित रोजगार के अवसर आय के स्रोतों को भी संकुचित कर देते हैं। आय के स्रोत संकुचित होते ही निर्धनता प्रगाढ़ रूप ले सकती है। और इसी के साथ निर्धनता भाग एक को हम अंत करते हैं। हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।